नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में, Poco C31 vs. Tecno Spark 9 का full depth comparison करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के dimension की, दोनों फोन की length की बात करें तो, C31 में 6.49 इंच जबकी Spark 9 में 6.48 इंच की length मिलती है, जो की same जैसी ही है width की बात करें तो, C31 में 3.04 इंच जबकी Spark 9 में 2.99 इंच की width मिलती है जो की C31 से कम है बात करें थिकनेस की तो दोनों फोन में same ही, 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते है weight की तो weight दोनों फोन का same ही, 194 grams weight देखने को मिलता है तो चलिए अब हम display को compare करते है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में same ही, IPS LCD की display मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में same ही, 20 ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, C31 में 6.53 इंचिस जब की स्पार्क 9 में 6.6 इंचिस मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही, 720 by 1600 मिलता है स्क्रीन की बॉडी रेशियो, C31 में 80.97 प्रतिशत जब की स्पार्क 9 में 84.12 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, C31 में 279 प्रतिश जब की स्पार्क 9 में 266 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की camera, macro camera और आखिय में depth camera देखने को मिलता है और Spark 9 की बात करें तो इसमें 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखिय में अन questionnaire सेकन्डरी गामरा देखने को मिलता है बात करें video camera की तो दोनुझ फोन में 7 टिफिरेंट ताइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो c1.3 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 different features मिलते है और spark 9 में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते है अधिये अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है हार्डवेर में सबसे पहले CPU जो की स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU दोनों फोन में सेम ही पावब जी यी आर्ट तीन दो शून्य देखने को मिलता है चिपसेट की बात करें तो C31 में MediaTek Helio G35 और Spark 9 में MediaTek Helio G37 मिलता है बात करें RAM की तो C31 में दो वेरियंट देखने को मिलता है जिसमें 3 GB 4 GB की रेम मिलती है जबकि Spark 9 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है जिसमें 4 GB 6 GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं वो C31 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है जिसमें 32 GB 64 GB की स्टोरेज मिलती है जबकि Spark 9 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है जिसमें 64 GB 128 GB स्टोरेज मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो C31 में अप्टू 512 GB जबकि Spark 9 में अप्टू 512 GB है Operating System की बात करें तो C31 में Android V10 Q जबकि Spark 9 में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही दो Colors Option देखने को मिलते है Sub Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो C31 में दो वेरियंट देखने को मिलते है जो की 3 GB RAM 32 GB स्टोरेज के साथ 8,499 रूपीज 4 GB RAM 64 GB स्टोरेज के साथ 8,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Spark 9 की तो उसमें दो वेरियंट देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64 GB स्टोरेज के साथ 8,999 रूपीज 6 GB RAM 128 GB स्टोरेज के साथ 9,999 रूपीज में मिलते है दोस्तो अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो पोको C31 में 4 फायदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें टेक्नो स्पार्क 9 की तो उसमें 7 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रन्ट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, परफॉर्मंस में स्पार्क नाइन आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना